एलो दोस्तों केसे हो आप सभी लोग आया होप आप सभी लोग अच्छे होगी आज के हमरी वीडियो नहीं पजाज पल्सर P150 के ऊपर तो शुरू करते है आज की वीडियो वेल्कलम टू माँ चैनल गाइस बजाज ने अपनी लेजेंडरी बाइक 220F को डिसकेंटियू करने के बट बजाज की 150CC में कोई बाइक अभी तक लाँच हुई नहीं थी so बजाज ने N160 के ऊपर बेस बजाज पल्सर P150 लाँच कर दी बजाज पल्सर P150 ये पुरानी वाली बजाज पल्सर P150 की रिप्लेस्मेंट है बजाज पल्सर P150 में आपको दो वेरियंट मिलते है दियोल डिस्क और सिंगल अब जो फोटो देख रहें वह डियों डिस्क वाला है गाईस और इसमें आपको स्प्लीट सेट मिलने वाले क्लिप अंडल बार मिलने वाले है डियोल डिस होने के बावुजुद इसमें डियूल चैनल ABS नहीं दिया गया है और उसे के opposite single disc variant में आपको single sit setup मिलता है handle bar की positioning upward और bar दिया गया है clip on नहीं मिलते है इस bike में इसके back tire पर आपको लग रहा होगा ABS की ring है पर यह ABS की ring नहीं है यह एक sensor दिया गया है panic breaking की दोरन गलती से जब stop ही लगती है तब ही sensor detect करता है कि back wheel air में है या फिर हवा में उट गया है तब आगले वाली ब्रेक देरे देरे चुटने लगती ABS की तरह ही काम करता है बट ABS नहीं है इस bike में आपको सामनी की तरफ 31 mm के telescopic suspension मिलते है front और back tire 30 की नहीं दी गए है 80 by 100 और 110 by 70 section के tire इस bike में आपको मिलने वाले है बजाज की तरफ से यह totally new package होने वा 14.5 PS की at 8500 rpm और maximum torque generate करता है 13.5 Nm at 6000 rpm इस photo से आपको पता चल गया होगा कि इस में आपको underbelly exhaust मिलने वाला है इस bike में आपको सामनी की तरफ LED DRL और projector headlight मिलने वाला है tail lamp पी आपको LED की दिखने वाली pulser की famous split back tail lamp आपको मिलने वाली इस में इस bike में आपको 14 लीटर का fill tag मिलने वाला है और इस bike का curve weight 140 kg है जो की पूराने वाली pulser से 10 kg से 5 kg कम है बजाज pulser P150 की एक शोरूम प्राइस 1,17,000 है गाईस यह एक शोरूम प्राइस में पुने की बता रहू स्टेट वाइस एक शोरूम प्राइस चेंज होते हैं गाईस प्राइस